हैं current affairs for the last one year before the exam hundred full length test tier one के लिए बिल्कुल TCS Pattern पर ये सभी चीजें जो हैं वो इसमें कवर्ड होंगी। तो बिना समय गंवाए आप जल्द से जल्द इसे ज्वाइन करें। मैं आप सभी को बताना चाहूंगी कि हमारा SSC CGL 2020 और 21 के लिए जो जॉब अश्योर प्रोग्राम है वो बहुत ही नॉमिनल फीस पर हम स्टार्ट कर रहे हैं। थर्ड जून से ये जो प्रोग्राम है ये स्टार्ट हो रहा है। थर्ड जून से ये स्टार्ट हो रहा है बहुत ही नॉमिनल फीस पर। और इस प्रोग्राम की एक बहुत ही बड़ी खास बात होती है कि इसमें बिल्कुल डे वाइज शेड्यूल होता है, किस दिन आपको क्या पढ़ना है वो एग्जैक्टली सारा कुछ जो है उसमें दिया होता है। वीडियोस, पीडीएफ, यूनिट टेस्ट, सारी चीजें जो हैं, current affairs for the last one year before the exam, hundred full length test tier one के लिए बिल्कुल TCS Pattern पर ये सभी चीजें जो हैं वो इसमें कवर्ड होंगी। तो बिना समय गंवाए आप जल्द से जल्द इसे ज्वाइन करें। मैं आप सभी को बताना चाहूंगी कि हमारा SSC CGL 2020 और 21 के लिए जो जॉब अश्योर प्रोग्राम है वो बहुत ही नॉमिनल फीस पर हम स्टार्ट कर रहे हैं। थर्ड जून से ये जो प्रोग्राम है ये स्टार्ट हो रहा है। थर्ड जून से ये स्टार्ट हो रहा है बहुत ही नॉमिनल फीस पर। और इस प्रोग्राम की एक बहुत ही बड़ी खास बात होती है कि इसमें बिल्कुल डे वाइज शेड्यूल होता है, किस दिन आपको क्या पढ़ना है वो एग्जैक्टली सारा कुछ जो है उसमें दिया होता है। वीडियोस, पीडीएफ, यूनिट टेस्ट, सारी चीजें जो हैं, current affairs for the last one year before the exam, hundred full length test tier one के लिए बिल्कुल TCS Pattern पर ये सभी चीजें जो हैं वो इसमें कवर्ड होंगी। तो बिना समय गंवाए आप जल्द से जल्द इसे ज्वाइन करें। मैं आप सभी को बताना चाहूंगी कि हमारा SSC CGL 2020 और 21 के लिए जो जॉब अश्योर प्रोग्राम है वो बहुत ही नॉमिनल फीस पर हम स्टार्ट कर रहे हैं। थर्ड जून से ये जो प्रोग्राम है ये स्टार्ट हो रहा है। थर्ड जून से ये स्टार्ट हो रहा है बहुत ही नॉमिनल फीस पर। और इस प्रोग्राम की एक बहुत ही बड़ी खास बात होती है कि इसमें बिल्कुल डे वाइज शेड्यूल होता है, किस दिन आपको क्या पढ़ना है वो एग्जैक्टली सारा कुछ जो है उसमें दिया होता है। Videos, PDF, unit.
Hello everyone, my name is Mansi Bhanot. स्वागत करती हूँ आपका हमारे आज के इस जनरल नॉलेज के सेशन में। General Awareness आज हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का सेशन। देखिए टारगेट वही रहेगा एज यूजुअल, 50 क्वेश्चंस आपके साथ यहाँ पे डिस्कस किए जाएंगे। आपको उन 50 क्वेश्चंस में से मैक्सिमम स्कोर अटेन करने की कोशिश करनी है। सेशन के एंड में अपने स्कोर्स जरूर टेली कीजिएगा कि कितना स्कोर आपका बन रहा है। नेगेटिव मार्किंग भी लगाइएगा 0.25 और राइट आंसर के लिए, करेक्ट आंसर के लिए 1 अपने आप को खुद अवार्ड कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का सेशन। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर देखिए। फर्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा गया है यहाँ पर, in which year Gandhi ji established Sabarmati Ashram in Gujarat. तो किस वर्ष गांधी जी ने गुजरात में साबरमती आश्रम की स्थापना की थी वो आपको यहाँ पर बताना है। तो ये देखिए एस्टैब्लिशमेंट जो है 1917 में की गई थी। ओके, तो ये आपको ध्यान में रखना है। जब साउथ अफ्रीका से रिटर्न आए थे गांधी जी तो सबसे पहला जो आश्रम उनके द्वारा एस्टैब्लिश किया गया था कोचराब एरिया जो है अहमदाबाद के पास 25 मई की तारीख थी वो जब उन्होंने इसको एस्टैब्लिश किया गया था, ठीक है। तो आपको ध्यान में रखना है। उसके बाद जब कोचराब एरिया में इसको एस्टैब्लिश किया गया था, उसके बाद इस आश्रम को शिफ्ट कर दिया गया था 17 जून 1917 को एक ओपन लैंड के ऊपर जो कि रिवर साबरमती के बेहद नजदीक था, तो वहां पर इसका एस्टैब्लिशमेंट जो है किया गया था। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की, प्रश्न नंबर दो। प्रश्न नंबर दो में आपसे यहाँ पर पूछा गया है, आपको इस पूरे ऑर्डर को, आपके सामने नाम गिवन है, आपको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में इसको कालक्रम के अनुसार लगाना है। बाबर, अकबर, हुमायूं, शाहजहां। तो शेरशाह, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, जहांगीर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, औरंगजेब, जहांगीर, शाहजहां, अलाउद्दीन। तो आपको इसमें से बताना है करेक्ट ऑर्डर जो है वो कौन सा है। तो देखिए अगर आप ध्यान से देखिए तो बी पॉइंट देखिए यहाँ पर शेरशाह सूरी जो है सबसे पहले आए, उसके बाद हुमायूं आप देख सकते हैं, उसके बाद लेटर उनको प्रोसीड किया अकबर ने, उसके बाद जहांगीर ने ये थ्रोन जो है संभाला, ठीक है। तो बी जो क्रम है ये बिल्कुल सही है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन प्लीज साथ साथ आंसर जरूर कीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए। The President of India may sometimes simply keep a bill on his table indefinitely without giving or refusing assent. तो कोई भी अगर प्रेसिडेंट जो है कभी-कभी बिल जो है वो अनिश्चित काल तक जो है अपने टेबल पर रख लेते हैं या फिर अपना असेंट जो है हाँ या ना वो नहीं देते हैं, तो वो आपको बताना है किस तरह की वीटो पावर होती है। Absolute veto, qualified veto, suspension veto या फिर पॉकेट वीटो। किस तरीके की ये जो है वीटो होती है? तो ये होती है पॉकेट वीटो। ओके, तो डी जो है इसका सही आंसर है, ध्यान में रखिएगा। प्रेसिडेंट जो है तीन तरह की वीटो पावर्स का इस्तेमाल कर सकता है, एब्सोल्यूट वीटो, सस्पेंशन वीटो और पॉकेट वीटो। ओके, तीन तरह के जो वीटोज इस्तेमाल में लाई जाती हैं, ये ध्यान में रखिएगा। जो भी बिल आता है उसको रिकंसिडर करने के लिए विद या विदाउट एसेंट के प्रेसिडेंट के आगे चौदह दिन होते हैं। प्रेसिडेंट जो है ना एक्शन ले या उसको कहते हैं पॉकेट वीटो। ओके, कभी-कभी क्या है वो रिफ्यूज कर देते हैं एसेंट देने से, वो है एब्सोल्यूट वीटो। तो एक चीज आपको ध्यान में रखनी है, जैल सिंह के द्वारा जो हमारे प्रेसिडेंट रह चुके हैं 1982 में, उस टाइम पीरियड में 1982 से लेकर 1987 के टाइम पीरियड में ये हमारे प्रेसिडेंट थे, तब इन्होंने पॉकेट वीटो का इस्तेमाल किया था जब इंडियन पोस्ट ऑफिस बिल की अमेंडमेंट आनी थी, ठीक है, तब जो है इन्होंने पॉकेट वीटो का इस्तेमाल किया था। बिल्कुल सही। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की।
Manav Seva award has been instituted in the memory of, ये आपको बताना है ये पुरस्कार जो है किसकी स्मृति में शुरू किया गया है। इंदिरा गांधी, आचार्य विनोबा भावे, राजीव गांधी या फिर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो इसका सही आंसर है सी, राजीव गांधी के जो है मेमोरी में ये मानव सेवा अवार्ड जो है शुरू किया गया है। तो आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है, ये इसका सी जो है सही आंसर है। ओके, अब इसके अलावा इसके जो फील्ड जो है अगर हम बात करें तो ये child welfare, okay, child development and child protection 2006 से जो है ये अवार्ड तीन फील्ड में दिया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, what is click jacking. Click jacking आपको यहाँ पर बताना है कि क्या होता है, ठीक है। क्लिक जैकिंग आपको यहाँ पर पूछा गया है, तो क्लिक जैकिंग क्या है सभी आंसर देने की कोशिश जरूर कीजिएगा। क्लिक जैकिंग होता है जब भी कोई गोपनीय जानकारी हासिल करने के लिए अलग-अलग तरीके से कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन अगर आपकी निकालने की कोशिश करता है। समटाइम्स आपने देखा होगा कि यहाँ ऐसे लिखा होता है प्लीज यहाँ क्लिक कीजिए, यहाँ क्लिक कीजिए, हाईलाइटेड एरिया दिया होता है, लेकिन जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपको किसी और वेबसाइट पे ही डायरेक्ट कर दिया जाता है। तो that is what, that is click jacking. उसको क्या कहा जाता है, क्लिक जैकिंग। तो इसका सही आंसर है ए, गलत तरीके से गोपनीय जानकारी को जो है इसमें हासिल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, ओबरा। ओबरा आपको बताना है किसके लिए जाना जाता है। ओबरा किसके लिए जाना जाता है वो आपको बताना है। New refinery, new aluminium plant के लिए, या फिर बर्ड सेंचुरी, या फिर थर्मल पावर स्टेशन के लिए। तो देखिए ओबरा की बात की जाए तो गजराज नगर जो है सोनभद्रा डिस्ट्रिक्ट का उत्तर प्रदेश में ये सिचुएटेड है। इसका सही आंसर है ये एक थर्मल पावर प्लांट है, तेरह किलोमीटर जो है चोपन रेलवे स्टेशन से दूर है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। ये जो है उत्तर प्रदेश राज्य विद्युत उत्पादन निगम के द्वारा इसको रेगुलेट किया जाता है। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की, प्रश्न नंबर सात। तो सातवां प्रश्न यहाँ पर देखिए, प्रश्न नंबर सात में आपसे पूछा गया है the scientist who explained about blood circulation for the first time was. वो साइंटिस्ट आपको यहाँ पर बताना है जिसने ब्लड सर्कुलेशन के बारे में सबसे पहली बार विस्तार में बताया था। ऑप्शंस आपके सामने हैं, तो विलियम हार्वे जो है इसका सही आंसर है, बी जो है इसका करेक्ट आंसर है। इन्होंने जो है सिस्टमैटिक डायग्राम इसके लिए बताया था, कंप्लीट किस तरह से ब्लड जो है पंप होता है, सर्कुलेट होता है, उसके बारे में इनके द्वारा बताया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, heat resistant variant of glass आपको बताना है कांच का उष्मा प्रतिरोधी किस्म कौन सा है, Pyrex glass, hard glass, flint glass या इनमें से कोई भी नहीं। तो देखिए कौन सा ग्लास है, फ्लिंट ग्लास जो होते हैं ये हीट रेजिस्टेंट वेरिएंट होते हैं, यानी कि ये वो ऑप्टिकल ग्लासेस हैं जिनका रिलेटिव हाई रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है, ठीक है, रिलेटिव हाई रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है। और एबे नंबर की बात की जाए तो इनका एबे नंबर जो होता है वो बेहद लो होता है। ये दो चीजें आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है, ठीक है। तो ये जो ग्लासेस होते हैं अप्रोक्सीमेटली 1.45 से लेकर 2 के बीच में इनका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो होता है रहता है। एबे नंबर सभी को पता होगा, एबे नंबर क्या होता है, वो नंबर होता है जो क्रोमेटिक एबर्शन देता है कि कितना जो है उसका डिपार्चर होगा, ओके, लेंस के लिए, मटेरियल उसका बताने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, the pioneer of communalism in India, communism में पायनियर आपको बताना है कौन रहे हैं, ऑप्शंस आपके सामने हैं। तो सी मानवेंद्र नाथ रॉय जो है इसका सही आंसर है। मानवेंद्र नाथ रॉय जो हैं ये इंडियन रेवोल्यूशनरी रहे हैं, साथ ही साथ रेडियल एक्टिविस्ट रहे हैं, ये आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। पर ध्यान में रखना है मैक्सिकन कम्युनिस्ट पार्टी के ये फाउंडर भी रहे हैं, ओके। अगले प्रश्न की बात करते हैं यहाँ पर, बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, आपने न्यूज में बहुत सुना होगा, तो आपको बताना है किसके संदर्भ में ये कहा जाता है, African Union, Brazil, European Union या फिर चाइना, किसके संदर्भ में बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का नाम आप सुनते हैं? तो इसका सही आंसर आप मोस्टली सभी को पता होगा, चीन जो है इसका सही आंसर है। Belt and road initiative O B O R यानी one belt one road initiative, ये जो है एक स्ट्रैटेजिक डेवलपमेंट स्ट्रैटेजी जो है चाइनीज गवर्नमेंट के द्वारा अपनाई गई है ताकि इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट जो है 152 से भी ज्यादा नेशंस में किया जा सके, जिसके अंदर यूरोप को कवर किया जा रहा है, Asia, Middle East, Latin America, African countries को भी इसके अंदर कवर किया जा रहा है। और मॉडर्न हिस्ट्री के टाइम पीरियड की बात की जाए तो ये अपने आप में one of the biggest project है। नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पे बात करते हैं, where are MiG engine assembled, तो मिग इंजन कहाँ पे बनते हैं वो आपको बताना है। कोरापुट, नासिक, बैंगलोर या फिर ओजर में, तो कहाँ पर जो है इनको असेंबल किया जाता है? तो ए कोरापुट जो है इसका सही आंसर है। देखिए इंजन डिवीजन जो है एच ए ए एल का, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड का, ये एक डिफेंस एंटरप्राइज है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर, जो कि सोन बेदा, सोन बेदा जो है लगभग कोरापुट टाउन से 15 किलोमीटर की दूरी पर है। यहाँ पर जो है इस फैक्ट्री में एयरक्राफ्ट के इंजन जो है एमआईजी के और सुखोई एयरक्राफ्ट दोनों के इंजन जो है मैन्युफैक्चर होते हैं। कोरापुट जो है ओडिशा का एक डिस्ट्रिक्ट है और बहुत ज्यादा डाइवर्स है, अपने मिनरल डिपॉजिट्स के लिए ये जाना जाता है, ये आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। चलिए ईस्टर्न घाट्स में सिचुएटेड है, ये भी पॉइंट आप यहाँ पर ध्यान में रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखिए, Khaira is a plant disease cause due to the deficiency of. तो आपको बताना है खैरा जो है एक पादप रोग है, ये आपको बताना है किसकी कमी के कारण होता है, आयरन, कार्बन, जिंक या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो ये डिसीज जो है ये जिंक की कमी के कारण होता है। जब प्लांट्स जो है, जो पानी जो है उससे प्रॉपर सॉइल से ड्रेन नहीं होता, उस टाइम पीरियड में इस तरह की प्रॉब्लम जो होती है, यूजुअली क्या होता है, येलो पैचेस आपने देखे होंगे, पत्तों के ऊपर येलो पैचेस जो हैं वो बन जाते हैं, तो वो जिंक की कमी से होता है। अगले प्रश्न को देखते हैं। नेक्स्ट देखिए, इंडिपेंडेंस डे ऑफ बांग्लादेश किस दिन मनाया जाता है वो आपको बताना है। 26 जनवरी को, 26 मार्च को, 26 जुलाई या फिर 16 दिसंबर को। तो देखिए इंडिपेंडेंस डे की बात की जाए तो ये मनाया जाता है 26 मार्च को, क्योंकि हर साल ये जो दिन मनाया जाता है, बांग्लादेश 26 मार्च को 1971 में जो है आजाद हुआ था पाकिस्तान से। उस समय जो लीडर, आपको नाम भी ध्यान में रखना है, अनडिस्ट्रीब्यूटेड, अनडिस्प्यूटेड लीडर जो है नेशन के बने थे शेख मुजीबुर रहमान, तो नाम भी आप इसमें ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, Who has authored the book Straight from the Heart? ये आपको बतानी है बुक के लेखक कौन है। चार ऑप्शंस आपके सामने हैं, अमृता प्रीतम, राजमोहन गांधी, कपिल देव या फिर आर के करंजिया। तो ठीक है, आपको यहाँ पर बताना है Straight from the Heart book किसके द्वारा लिखी गई है, तो इसका सही आंसर है कपिल देव। कपिल देव के द्वारा ये बहुत ही हाईली मोटिवेशनल और इंस्पिरेशनल बुक है, उन्हीं की खुद की ऑटोबायोग्राफी है। और ये जो कपिल देव है, आपको पता है सभी को, इंडियन क्रिकेटर रह चुके हैं। और जो है इसके साथ साथ आपको ध्यान में रखना है 1983 का जब वर्ल्ड कप था तब जो है ये कप्तान रह चुके हैं। उसके अलावा नेशनल क्रिकेट टीम के कोच रह चुके हैं 1999 से लेकर अगस्त 2000 तक। तो ये भी बात आप इसमें ध्यान रख सकते हैं। अब चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, बर बॉडी। बर बॉडी आपको बताना है किसमें पाया जाता है, स्पर्म्स में, स्टीरोल सेल्स में, फीमेल सोमेटिक सेल्स में या फिर मेल सोमेटिक सेल्स में। तो देखिए ये पाया जाता है फीमेल सोमेटिक सेल्स में ये पाया जाता है। बर बॉडी की बात की जाए तो ये एक इनएक्टिव एक्स क्रोमोसोम जो होते हैं फीमेल सोमेटिक सेल्स में पाए जाते हैं, जिसके द्वारा जो, अ, सेक्स डिटर्मिनेशन है वो किया जाता है। ये आपको ध्यान में रखना है। अब मेल, अ, सेल्स की बात की जाए तो उसमें किसी भी तरीके का बर बॉडी नहीं पाया जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, which one of the following does not border Panama. तो इसमें से कौन सा जो है पनामा के साथ अपना बॉर्डर नहीं शेयर करता, वो आपको यहाँ पर बताना है। Costa Rica, Pacific Ocean, Colombia, Venezuela, कौन सा इसके साथ बॉर्डर, पनामा के साथ बॉर्डर नहीं शेयर करता, तो वेनेजुएला इसका सही आंसर है। यहाँ पर आप मैप में देख सकते हैं, एक बार ध्यान से देखिएगा, पनामा की लोकेशन की अगर बात की जाए तो आप देख सकते हैं वेनेजुएला इसको बॉर्डर नहीं करता। पनामा जो है कोस्टा रिका से अपना बॉर्डर जो है शेयर करता है, वेस्ट में आप देख सकते हैं। इसके अलावा कोलंबिया आप देख सकते हैं इसके ईस्ट साइड में, कैरेबियन सी जो है इसके और पैसिफिक ओशन, तो ये जो है इसके बाउंड्रिंग एरियाज आप यहाँ पर देख सकते हैं, लेकिन जो है वेनेजुएला के साथ ये बॉर्डर नहीं शेयर करता। अगले प्रश्न की यहाँ पर बात करते हैं, the position of Indian railway network in the world. World में अगर बात की जाए, विश्व में, तो भारत के रेलवे नेटवर्क का स्थान किस नंबर पर आता है? तो देखिए इसका सही आंसर है चौथे स्थान पर आता है इंडिया का नंबर। यूनाइटेड स्टेट्स का अगर स्थान की बात की जाए तो फर्स्ट नंबर पे है, दूसरे स्थान पर है चाइना, तीसरे स्थान पर बात की जाए तो है रशिया और चौथे स्थान पे है इंडिया। तो ये आपको ध्यान में रखना है, सी जो है इसका सही आंसर है। और बात की जाए इंडियन रेलवे प्रोफाइल्स की तो 10 लार्जेस्ट रेलवे नेटवर्क्स जो हैं वर्ल्ड के, टोटल ऑपरेटिंग लेंथ की बात की जाए तो उसमें इंडिया का नाम शामिल है। ओके, अब दसवें की बात की जाए, जब हमने 10 की बात कर ही दिया तो दसवें नंबर पे कौन सा आता है वो भी ध्यान में रख लीजिएगा। तो दसवें नंबर पर आता है इसमें ब्राजील। अगले प्रश्न की यहाँ पर बात करते हैं, 2019 दादा, दादा साहब फाल्के अवार्ड जो है किसको दिया गया वो आपको यहाँ पर बताना है। ऋषि कपूर, लता मंगेशकर, सत्यजीत रे या फिर अमिताभ बच्चन। तो किसको जो है यह पुरस्कार दिया गया? तो इसका सही आंसर है डी अमिताभ बच्चन। अमिताभ बच्चन को यह पुरस्कार जो है 2019 का दादा साहब फाल्के पुरस्कार से इनको नवाजा गया। 1969 में जब अमिताभ बच्चन ने, ने बिग स्क्रीन पर जब अपना डेब्यूट किया था तो उसके 4 साल बाद अपनी परफॉर्मेंस के साथ लोगों को एंटरटेन करते रहने के लिए उनको इस पुरस्कार से नवाजा गया। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की, प्रश्न number 19, Who is the president of Bangladesh? Bangladesh के प्रेसिडेंट का आपको यहाँ नाम बताना है। तो सही आंसर यहाँ पे देखिए अब्दुल हमीद जो है इसका सही आंसर है। ठीक है, मोहम्मद अब्दुल हमीद जो है करंट प्रेसिडेंट है बांग्लादेश के, आपको ध्यान में रखना है। फर्स्ट टर्म इलेक्शन का इनका अप्रैल 2013 में शुरू हुआ, उसके बाद 2018 में री इलेक्ट इनको कर दिया गया। अब प्रीवियसली जो है स्पीकर नेशनल पार्लियामेंट के ये रहे हैं 2009 से लेकर 2013 तक, तो ये भी ध्यान में रखिएगा। अगला प्रश्न की बात करते हैं, प्रश्न number 20, Who has been appointed as the new Central Information Commissioner CIC of India? तो नियुक्ति आपको यहाँ पर बतानी है, केंद्रीय सूचना आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? शरद कुमार, बिमल जुल्का, संजय कोठारी, सुधीर भार्गवा। तो आपको यहाँ पर बताना है किसकी जो है नियुक्ति यहाँ पर की गई है। तो सही आंसर है बी बिमल जुल्का जो है इसका सही आंसर है। बिमल जुल्का को जो है ये फॉर्मर आईएएस अधिकारी रहे हैं मध्य प्रदेश कैडर के, तो इनको जो है करंटली सीआईसी का इंफॉर्मेशन कमिश्नर के रूप में ये काम कर रहे थे। अब जो है इनकी प्रमोशन करके इनको चीफ जो है प्रमोट किया गया है। तो चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर के रूप में इनकी नियुक्ति की गई है, ये आपको ध्यान में रखना है। सुधीर भार्गवा, यहाँ पे आप नाम देख सकते हैं, इनको सुपर एनुएटेड किया गया है जनवरी 11, 2020 से। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, question number 21, fundamental duties is mentioned in which of the following articles. तो फंडामेंटल ड्यूटीज आपको यहाँ पर बताना है किस आर्टिकल के तहत मेंशन किए गए हैं। तो ये इसका सही, बिल्कुल सभी को आंसर ये पता होगा, 51 ए जो है इसका सही आंसर है। 51 ए में कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में ये हमारे मॉरल ऑब्लिगेशंस जो हैं जिसके तहत पेट्रियोटिज्म को प्रमोट किया जा सके, इंडिया की यूनिटी को अपहोल्ड किया जा सके, और इसके तहत हमारी ड्यूटीज जो हैं देश के प्रति वो इसमें दर्शाई गई हैं। ठीक है, चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की, प्रश्न number 22। The coastal part of water bodies of the oceans which is structurally part of the mainland of the continent is called. Coastal part पानी की बॉडीज का वो आपको बताना है जो कि मेन कॉन्टिनेंट के लैंड के साथ कनेक्टेड होता है, वो क्या होता है वो आपको यहाँ पर बताना है। इस्थमस कहते हैं, ओशनिक रिज कहते हैं, कॉन्टिनेंटल शेल्फ बोलते हैं या फिर कॉन्टिनेंटल स्लोप इसको कहा जाता है। तो आपको यहाँ पर बताना है। तो देखिए ये होता है कॉन्टिनेंटल शेल्फ। तो ये मान लीजिए आपका जो है सरफेस है, यहाँ से ढलान शुरू हो रही है, ये आपका मेन जो है ओशन बॉडी है। तो इस तरह से आपका जो है तल जाएगा। तो कॉन्टिनेंटल शेल्फ होती है मेन लैंड के साथ कनेक्टेड, जो कि आपकी वाटर बॉडी से कनेक्ट होती है। तो सही आंसर इसका क्या हो गया, सी जो है इसका सही आंसर है। ये वो पोर्शन है कॉन्टिनेंट का जो कि सबमर्ज्ड होता है, रिलेटिवली अगर आप बात करें तो थोड़ा शैलो होता है, शेल्फ सी भी इसको कहा जाता है, ये आपको ध्यान में रखना है। ये जो शेल्फ्स होते हैं ये आपको ध्यान में रखना है, जब भी ग्लेशियल एक्टिविटीज होती हैं, इंटरग्लेशियल पीरियड्स होते हैं, तब आपको ये नजर आते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात करते हैं, करतारपुर कॉरिडोर। करतारपुर कॉरिडोर किन दो कंट्रीज के बीच में सिचुएटेड है? India Pakistan, India Nepal, India Sri Lanka या फिर इंडिया और चाइना। तो ये क्वेश्चन भी सभी आप बहुत आसानी से आंसर कर सकते हैं, इंडिया एंड पाकिस्तान जो है इसका सही आंसर है। देखिए एग्जाम टाइम पीरियड में सबसे जरूरी बात ये होती है कि मिनिमम टाइम पीरियड में आप कितने क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर सकते हैं, तो उस चीज को ध्यान में जरूर रखिएगा। करतारपुर कॉरिडोर जो है ये एक वीजा फ्री बॉर्डर क्रॉसिंग है और सिक्योर कॉरिडोर है, ये ध्यान में रखिएगा। इंडिया और पाकिस्तान को जोड़ता है। गुरुद्वारा दरबार साहिब जो कि पाकिस्तान के बॉर्डर पर है वो उसके साथ ही जोड़ता है। नाइन्थ ऑफ नवंबर 2019 में इसकी शुरुआत जो है एक पीसफुल गेस्चर के साथ शुरू की गई थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात करते हैं।
In Mughal period who translated Atharvaveda in Persian language? तो पर्शियन लैंग्वेज में अथर्ववेद को ट्रांसलेट मुगल पीरियड में किसके द्वारा किया गया था? चार ऑप्शंस आपके सामने हैं, अब्दुल हमीद नगोरी, हाजी इब्राहिम सरहिंदी, खाफी खान या फिर मलिक मोहम्मद जैसी। तो आपको बताना है किसके द्वारा अथर्ववेद को पर्शियन लैंग्वेज में ट्रांसलेट किया गया था। तो हाजी इब्राहिम सरहिंद जो है इसका सही आंसर है। महाभारत किसके द्वारा ट्रांसलेट की गई थी, कोई बता सकता है? तो उसका सही आंसर है रज्म नमहा। ठीक है, तो ये आपको नाम ध्यान में रखिए है। अगर रामायण की बात की जाए, अभी हाल ही में रामायण महाभारत सभी देख रहे होंगे, तो अगर बात की जाए रामायण की तो वो ट्रांसलेट की गई थी मुल्ला अब्दुल, मुल्ला अब्दुल के द्वारा इसको जो है ट्रांसलेट किया गया। उसके बाद करते हैं बदायूनी ने जो है ये ट्रांसलेशन की खुर्द हफ्जा की, तो वो भी आप ध्यान में रखिएगा। अथर्ववेद आपके सामने है, हाजी इब्राहिम द्वारा जो है ट्रांसलेट की गई। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की, प्रश्न number 25, changes in nature made by people are called. तो आपको बताना है लोगों के द्वारा प्रकृति में परिवर्तन जो होता है उसको क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है मानव जनित, तो एंथ्रोपोजेनिक इसको कहा जाता है। मानव जनित जो चेंजेस होते हैं उसको changes made by the people कहा जाता है। ओके, तो इसका करेक्ट आंसर सभी को पता चल गया। जो भी ऐसी एक्टिविटीज होते हैं ह्यूमन की जिससे एनवायरमेंट जो है अफेक्ट होता है किसी भी तरीके से, चाहे तो वो एक बायोफिजिकल चेंज हो, इकोसिस्टम में कोई परिवर्तन हो, नेचुरल सोर्सेज से जो कोई परिवर्तन होता है डायरेक्टली इनडायरेक्टली, कोई भी चीज जो ह्यूमन एक्टिविटी से प्रभावित होती है नेचर की, वो एंथ्रोपोजेनिक एक्टिविटीज में शामिल किया जाता है। अगले प्रश्न की बात करते हैं, name the first ever जज of the Supreme Court against whom the motion of impeachment was introduced. तो सर्वोच्च न्यायालय के पहले ऐसे न्यायाधीश का नाम बताइए जिसके विरुद्ध स्वतंत्र भारत की संसद में महाभियोग का प्रस्ताव पेश किया गया था। तो इसका सही आंसर क्या है? जस्टिस रामास्वामी। बी जो है इसका सही आंसर है। इनके खिलाफ जो है ये वो जज हैं जिनके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जो है प्रोसीडिंग्स इनिशिएट की गई थी। अनदर जज जो है जिनके खिलाफ ऐसी प्रोसीडिंग्स जो है पेश की गई थी वो है सुमित्रा सेन, हाईकोर्ट की जज हैं। ये आपको ध्यान में रखना है। राज्यसभा में इनके खिलाफ जो है प्रोसीडिंग 2011 में शुरू की गई थी। ठीक है, इसके अलावा और कोई इंसिडेंट अगर आपको ध्यान में हो रहा हो आप कमेंट सेक्शन में लिखकर बता सकते हैं। चीफ जस्टिस दिनकरन जो है सिक्किम से, उनके खिलाफ जो है हाईकोर्ट में जब उन्होंने रेजिग्नेशन दिया था अपनी पोस्ट से, तब भी जो है इंपीचमेंट शुरू की गई थी। अगले प्रश्न की यहाँ पर बात करते हैं, who was the first commander in chief of free India? Commander in chief free India का आपको यहाँ पर बताना है। दलबीर सिंह सुहाग, बिपिन रावत, सैम मैकनशॉ या फिर जनरल के एम करियप्पा। तो कौन सा जो है फर्स्ट कमांडर इन चीफ रहे हैं? सही आंसर आपको यहाँ पे बताना है। जनरल के एम करियप्पा जो है इसका सही आंसर है। तो फील्ड मार्शल कोंडेरप्पा कोंडरेना किप्पर करियप्पा जो है ये सही नाम है, फर्स्ट इंडियन रहे हैं। इनके द्वारा वेस्टर्न फ्रंट की बात की जाए इंडो पाकिस्तान वॉर की 1947 में, तब भी जो है इनके द्वारा फोर्सेस लेड की गई थी। इसके अलावा जो है commander in chief Indian army के रहे हैं 1949 में। एकदम सही। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, where is the Assam rifle headquarter located? Assam head जो राइफल हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर सिचुएटेड है? नई दिल्ली में, मुंबई, शिलोंग या फिर दिसपुर। तो सही आंसर इसका क्या है? शिलोंग जो है इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको पूछा है ड्यूश लुफ्थांसा एजी आपको बताना है किस देश की एयरलाइंस है, ये आपको यहाँ पर बताना है। इसका सही आंसर है C Germany. Okay, so C Germany जो है इसका सही आंसर है। कॉमनली इसको लुफ्थांसा भी बोला जाता है, फ्लैग कैरियर है, साथ में लार्जेस्ट जर्मन एयरलाइन है। अगर इसकी सब्सिडरीज को साथ साथ जोड़ दिया जाए तो ये यूरोप की ऐसी लार्जेस्ट एयरलाइन है जिसके द्वारा सबसे ज्यादा पैसेंजर्स कैरी किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, the busiest oceanic trade route of the world, सबसे व्यस्त समुद्री व्यापार मार्ग आपको बताना है, इसमें से कौन सा है? Atlantic Ocean, Arctic Ocean, Indian Ocean या फिर पैसिफिक ओशन। तो आपको सब बताना है सबसे ज्यादा बिजिएस्ट रूट कौन सा है, तो ए अटलांटिक ओशन जो है इसका सही आंसर है। तो नॉर्दर्न अटलांटिक ओशन की बात करें, सी रूट की बात करें, तो ये वर्ल्ड का फोर्थ ऐसा फॉरेन ट्रेड लिंक रूट है जहां पे बिजिएस्ट है और सब इसको जो है पॉपुलरली क्या बोला जाता है, बिग ट्रंक रूट इसको कहा जाता है। ये आपको ध्यान में रखना है, इसको बिग ट्रंक रूट के नाम से जाना जाता है। मेडिटरेनियन सी से लेकर रेड सी, स्विस कनाल, ये सभी जो है इसके द्वारा कंस्ट्रक्ट किया गया था और 1869 में इसकी शुरुआत जो है की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पे बात करते हैं, a molecule in plants comparable to haemoglobin. जैसे एनिमल्स में हीमोग्लोबिन है, सेम वे प्लांट्स में क्या मॉलिक्यूल ऐसा पाया जाता है? साइटोक्रोम, सेलुलोज, क्लोरोफिल या फिर कैरोटीन। तो कौन सा ऐसा प्लांट है जो हीमोग्लोबिन जैसा होता है प्लांट्स में? तो इसका सही आंसर है सी, क्लोरोफिल जो है इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the national animal of Bhutan. Bhutan का नेशनल एनिमल आपको यहां पर बताना है। सही आंसर है बी टाइकिन। यहां आप तस्वीर में देख सकते हैं टाइकिन जो है भूटान का नेशनल एनिमल है।
अगला प्रश्न यहाँ पर देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, hockey world cup 2023 will be held in which Indian state? तो कौन सी इंडियन स्टेट में वर्ल्ड हॉकी वर्ल्ड कप जो है 2023 का खेला जाएगा वो आपको यहाँ पर बताना है। तो ओडिशा जो है इसका सही आंसर है। ये जो है आपको ध्यान में रखना है, कलिंगा स्टेडियम में इसको खेला जाएगा, भुवनेश्वर में बीजू पटनायक हॉकी स्टेडियम में, ठीक है, वो जो है ये आपको ध्यान में रखना है। अगले प्रश्न की यहाँ पर बात करते हैं, which island country has become the world's first country recognized as dark sky place? Dark sky place के रूप से कौन सा ऐसा आइलैंड कंट्री है जो कि जाना जाता है? टोंगा, न्यूई, पलाऊ या फिर नाउरू। तो आपको इसका सही आंसर बताना है। तो न्यूई जो है इसका सही आंसर है, बी जो है इसका करेक्ट आंसर है। ये देखिए, ये एक आइलैंड कंट्री है, यहाँ पर आप तस्वीर में देख सकते हैं। एक सेकेंड, न्यू जो है ये एक आइलैंड कंट्री है, वर्ल्ड का फर्स्ट ऐसा कंट्री है जिसको डार्क स्काई प्लेस के नाम से जाना जाता है। डार्क स्काई एसोसिएशन जो है इसने इसको अप्रूवल दी है, ये आपको ध्यान में रखना है। कैपिटल है इसकी अलोफी, ओके। और ये जो है करेंसी जो यहाँ पे इस्तेमाल में लाई जाती है वो है न्यूजीलैंड डॉलर, तो ये आपको ध्यान में रखना है, न्यूजीलैंड डॉलर जो है यहाँ पर इस्तेमाल में लाया जाता है। कैपिटल भी ध्यान में रखिएगा। अगले प्रश्न की यहाँ पर बात करते हैं, the Malimath committee report deals with, Malimath committee report आपको बताना है किसके साथ डील करती है, judicial delays, textile sector reforms, criminal justice system reform या फिर स्टॉक मार्केट रिफॉर्म्स, किसके साथ जो है मलिमठ कमेटी जो है डील करती है। तो ये डील करती है क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम के साथ। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस कमेटी के तहत 2003 में इसके तहत 158 रिकमेंडेशंस जो है क्राइम इन्वेस्टिगेशंस के ऊपर दिए गए थे, और जो मुख्य रूप से इन्वेस्ट, रिकमेंडेशंस दी गई थी उसमें जो इंपॉर्टेंट है कि कन्फेशंस जो है, कोई भी अगर एसपी के आगे कन्फेशंस दी जाती हैं तो उसको जो है एविडेंस के रूप में काउंट किया जाएगा कोर्ट ऑफ लॉ में। उसके बाद प्रूफ बियॉन्ड रीजनेबल डाउट जो है वो भी डन अवे इसके तहत किए गए थे। अगले प्रश्न की यहाँ पर बात करते हैं, where is the National Defence Academy located? तो नेशनल डिफेंस एकेडमी आपको बतानी है कहाँ पर सिचुएटेड है, पुणे, देहरादून, नई दिल्ली या फिर बेंगलुरु। तो कहाँ पर जो है ये सिचुएटेड है ये आपको बताना है। सही आंसर है इसका ए, पुणे। पुणे में जो है ये सिचुएटेड है, ध्यान में रखिएगा। नेशनल डिफेंस एकेडमी एक जॉइंट सर्विसेज एकेडमी है, ध्यान में रखिएगा, इंडियन आर्म्ड फोर्सेस की, जहां पे तीनों सर्विसेज जो हैं army, navy and air force, तीनों की जो है जॉइंट जो है सर्विस अकेडमीज को फर्दर प्री कमीशनिंग ट्रेनिंग दी जाती है। एनडीए जो है ये पुणे महाराष्ट्र में सिचुएटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The first sultan who requested and obtained letters of investiture from the Khalif. तो आपको बताना है पहला ऐसा सुल्तान जिसने अनुरोध और संस्कार का पत्र प्राप्त करने वाला पहला सुल्तान आपको बताना है खलीफ का कौन है? इल्तुतमिश, बलबन, फिरोज तुगलक या फिर अलाउद्दीन खिलजी। तो इसका आंसर आपको सही बताना है कि कौन सा इसका सही आंसर है। करेक्ट आंसर is a, Iltutmish जो है इसका सही आंसर है। तो ये फर्स्ट ऐसे व्यक्ति रहे हैं। 1229 की अगर बात की जाए तो इनके द्वारा जो ये फेथफुल लेफ्ट, लेफ्टिनेंट ऑफ फेथफुल का लेटर जो है इनको ऑब्टेन्ड हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the Buddhist monk who spread Buddhism in Tibet was, वो बुद्धिस्ट मॉन्क जिन्होंने तिब्बत में बौद्ध धर्म का प्रसार किया था उनका नाम आपको यहाँ पर बताना है। नागार्जुना, आनंद या फिर असंग या फिर पद्मा संभव। तो आपको बताना है सही आंसर क्या है। पद्म संभव जो है इसका सही आंसर है, डी इसका करेक्ट आंसर है। मोस्ट इंपॉर्टेंट इवेंट की बात की जाए, हिस्ट्री जो बुद्धिस्ट कल्चर की अगर बात की जाए तो एट्थ सेंचुरी की अगर हम बात करें तो पद्म संभव ने जो है ये वो बौद्ध भिक्षु हैं जिन्होंने बौद्ध धर्म को तिब्बत में फैलाया था। ये आपको ध्यान में रखना है। अगले प्रश्न की बात करते हैं। एन एंटीजन, प्रतिजन आपको बताना है क्या होता है। एंटीबॉडी का परिणाम, एंटीबॉडी के विपरीत, एंटीबॉडी गठन के लिए एक फॉर्मेशन या फिर एक एंटीबॉडी के अवशेष। तो आपको यहाँ पर बताना है एक एंटीजन क्या होता है। तो क्या होता है, ये एक स्टिमुलस होता है एंटीबॉडी फॉर्मेशन का। तो सी जो है इसका सही आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं। एंटीजन्स आप समझते हैं सभी, ये वो सब्सटेंसेज हैं, फॉरेन सब्सटेंस की बात करें जो हमारी बॉडी जो है एक एंटीबॉडी के रिएक्शन में प्रोड्यूस करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number 40, the idea of residual powers in Indian constitution जो है ये किस कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया है? साउथ अफ्रीका, कनाडा, जापान या फिर यूएसए। तो ये किससे लिया गया है? ये लिया गया है कनाडा से। ओके, रेजिडुअल पावर की अगर हम बात करें, अगर रेजिडुअल पावर जो है कनाडा से ली गई है। इसके अलावा अगर हम साउथ अफ्रीका से बात की जाए तो साउथ अफ्रीका से हमने लिया है इलेक्शन जो होते हैं राज्यसभा के मेंबर्स के साथ में कॉन्स्टिट्यूशन में जो अमेंडमेंट की जाती है वो साउथ अफ्रीका से लिया गया है। जापान की अगर बात की जाए तो प्रोसीजर एस्टेब्लिश्ड बाय लॉ जो है वो जापान से लिया गया है। फिर बात करते हैं यूएसए से। यूएसए से जितना भी इंपीचमेंट है प्रेसिडेंट का, इसके अलावा जो प्रेसिडेंट के फंक्शंस हैं, वाइस प्रेसिडेंट के फंक्शंस हैं, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट के जजेस को रिमूव करना, या फिर फंडामेंटल हमारे राइट्स हैं, जुडिशियल रिव्यू है, इंडिपेंडेंस है जुडिशरी की, प्रियम्बल है कॉन्स्टिट्यूशन का, ये सभी जो चीजें हैं ये यूएसए के द्वारा ली गई हैं। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, In 1937, the Educational Conference endorsing Gandhi's proposal for basic education through the vernacular medium was held at. तो 1937 में स्थानीय भाषा के माध्यम से बुनियादी शिक्षा के लिए गांधी के प्रस्ताव की पुष्टि के लिए एक शैक्षणिक सम्मेलन कहां पर आयोजित किया गया था? तो ये आयोजन जो है वर्धा में किया गया था। तो डी जो है इसका सही आंसर है। जुलाई 31, 1937 को जो है एक आर्टिकल हरिजन में पब्लिश किया गया था, जिसके तहत Indian education, Indian National Education Conference जो है बिठाई गई थी अक्टूबर 22 को और 23 को 1937 में, जिसके तहत इसको वर्धा एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस नाम दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Name the first ever female prime minister in the world. विश्व की पहली महिला प्रधानमंत्री का नाम आपको यहाँ पर बताना है। तो इसका सही आंसर है श्री मावो भंडार नायकर। तो ये जो है इसका सही आंसर है। आप अपनी तस्वीर में यहाँ पर देख सकते हैं। अब इसके अलावा बात कर लेते हैं, फर्स्ट एवर अगर बात की जाए प्राइम मिनिस्टर पूरे विश्व में ये बनी थी। इसके अलावा अगर बात करें इंदिरा गांधी की, तो इंदिरा गांधी जो है first and only prime minister है अगर हम इंडिया की बात करें। और इसके अलावा इन्होंने जो है जवाहरलाल नेहरू के बाद जो है ये दूसरी ऐसी प्रधानमंत्री है जिन्होंने सबसे लंबा कार्यकाल जो है प्रधानमंत्री के रूप में सर्व किया। उसके बाद बात करते हैं गोल्डा मेयर की। गोल्डा मेयर जो है फोर्थ प्राइम मिनिस्टर रही हैं इजराइल की। फिर बात करते हैं यहाँ पर एलिजाबेथ की। एलिजाबेथ जो है इन्होंने ये पहली ऐसी फर्स्ट महिला बनी और ओनली प्राइम मिनिस्टर बनी सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक की 1975 से लेकर 1976 तक। तो बेहद छोटे कार्यकाल के लिए इनको नियुक्त किया गया था। अगले प्रश्न की यहाँ पर बात करते हैं, which of the following economics activity, economic activities employs the maximum number of people? कौन सी ऐसी इकोनॉमिक एक्टिविटी है जो ज्यादा से ज्यादा लोगों को एम्प्लॉय करती है? इंडियन एम्प्लॉयमेंट की अगर बात की जाए तो वो सेक्टर है हमारा एग्रीकल्चर। एग्रीकल्चर में अगर बात की जाए तो हमारी सबसे पहली बात अगर जीडीपी की बात की जाए, world seventh largest economy by nominal GDP है, थर्ड लार्जेस्ट है अगर हम परचेजिंग पावर कैपेसिटी की बात करें। एग्रीकल्चर और उससे जुड़े जो सेक्टर्स हैं जैसे कि फॉरेस्ट्री है, लॉगिंग है, फिशिंग है, सभी जो है हमारी जीडीपी के 17% जो है वर्कफोर्स में इंक्लूड करते हैं। आपको ये ध्यान में रखना है। तो एग्रीकल्चर इसका सही आंसर है। और 2018 की अगर बात की जाए तो 43.86% वर्कफोर्स जो है इंडिया की वो एग्रीकल्चर में एम्प्लॉयड थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पे बात करते हैं, how many member of parliament does the Sri Lankan parliament have? तो श्रीलंकन पार्लियामेंट में कितने जो हैं मेंबर्स होते हैं पार्लियामेंट में? तो उसका सही आंसर है 225।
चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, The government of India has nominated which place for the World Heritage List 2020? Bharat सरकार ने विश्व धरोहर सूची 2020 में शामिल करने के लिए किस स्थान का नामांकन किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। तो देखिए फोर्ट्स ऑफ डेक्कन सल्तनत और धोलावीर, दोनों का जो नाम है डेडिकेट किया गया है। तो इसका सही आंसर क्या हुआ? डी, डी इसका करेक्ट आंसर है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। दोनों धोलावीर जो है ये आर्कियोलॉजिकल साइट गुजरात में लोकेटेड है और इंडस वैली सिविलाइजेशन की एंशिएंट रूइंस का दर्शाता है। इसके अलावा अगर बात करें हम फोर्ट्स ऑफ डेक्कन सल्तनत, ये जो है विंध्यास के पास मेजर फाइव स्टेट्स का ये पार्ट आता है, विंध्या रेंज और कृष्णा रिवर के बीच का डेक्कन प्लेटू के एरिया का। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, if there is a lack of money supply in comparison to supply of goods and services, अगर मनी सप्लाई कम है गुड्स और सर्विसेज की कंपैरिजन में तो क्या पॉसिबल हालात होंगे? तो उस समय में डिफ्लेशन होता है। डिफ्लेशन का अर्थ क्या है? जब इकोनॉमिक्स की अगर हम बात करें, डिफ्लेशन वो है जब जो है जर्नल प्राइसेस जो है किसी भी गुड्स और सर्विसेज के जो जर्नल प्राइसेस हैं वो डिक्रीज हो जाते हैं, उसको डिफ्लेशन कहा जाता है। डिफ्लेशन कब होती है? जब इन्फ्लेशन रेट जो है वो जीरो परसेंट से भी नीचे आ जाए। इन्फ्लेशन से क्या होता है? इन्फ्लेशन जो है करेंसी का ओवर टाइम जो है वैल्यू कम कर देता है, ठीक है। तो ये आपको, बट डिफ्लेशन से क्या होता है? करेंसी की वैल्यू इंप्रूव होती है। तो दोनों में डिफरेंस आपको यहाँ पे क्लियर होना चाहिए। अगर यहाँ पे हाइपर इन्फ्लेशन की बात करें, हाइपर इन्फ्लेशन तब होता है जब जो है इन्फ्लेशन काफी, अ, जो है एक्सेलरेटेड मोड पर होती है। उसके बाद करें अगर डीवैल्यूएशन की, डीवैल्यूएशन क्या होता है? जब करंट, अ, कंट्री जो है अपनी करेंसी को फिक्स्ड एक्सचेंज रेट सिस्टम के तहत जो है काफी लोअर वैल्यू पर ले आती है, ठीक है। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। Who has become the first Indian to climb the highest volcanoes? सातों कॉन्टिनेंट्स के हाईएस्ट वॉल्केनो को क्लाइंब करने वाला पहला ऐसा इंडियन आपको बताना है, नाम आपको यहाँ पर बताना है। तो इसका सही आंसर है सत्यरूप सिद्धांत, बी जो है इसका सही आंसर है। इनके द्वारा जो है ये ऐसे माउंटेनियर है जिनके द्वारा सबसे हाईएस्ट वॉल्केनो जो है सात कॉन्टिनेंट्स के कवर किए गए हैं। अगर बात की जाए Limca book of world record में इनका नाम जो है अपनी एक्स्ट्राऑर्डिनरी, अ, अचीवमेंट्स के लिए शामिल किया गया है। अ, इनकी अचीवमेंट्स में बात की जाए तो सेवन जो, अ, इंपॉर्टेंट अचीवमेंट्स हैं उसके अंदर तंजानिया, अफ्रीका, इसके अलावा यूरोप, रशिया, माउंट, अ, जो है पिको डी ओरिजाबा, तो काफी सारी चीजें जो हैं शामिल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, on which date is the world Braille day celebrated? तो इसका सही आंसर आपको बताना है। तो इसका सही आंसर है चार जनवरी को इसको सेलिब्रेट किया जाता है। वर्ल्ड ब्रेल डे जो है ये एक रिमाइंडर है ये दर्शाने के लिए कि किस तरह से जो विजुअली इम्पेयर्ड लोग होते हैं, ब्लाइंड लोग होते हैं, उनके लिए ये लिपि के लिए जो है ये जाना जाता है दिन।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, what is the third estate pamphlet associated with the French Revolution? तो थर्ड एस्टेट आपको बताना है किसके साथ जो है एसोसिएटेड है, तो इसका सही आंसर है एबे सैयस के साथ ये एसोसिएटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, which former chief justice of India has been nominated to Rajya Sabha by the government? तो कौन सा चीफ जस्टिस है जो कि राज्यसभा में गवर्नमेंट के द्वारा नॉमिनेट किया गया है, पहला former chief justice of India? तो इसका सही आंसर है रंजन गोगोई। तो डी जो है इसका सही आंसर है, रंजन गोगोई जी को जो है नॉमिनेट किया गया है। वैकेंसी जब क्रिएट हुई थी, के टी एस तुलसी जब है रिटायर हुए थे, तब एक वैकेंसी क्रिएट होने के बाद जो है रंजन गोगोई का नाम जो है नॉमिनेट किया गया है। ठीक है, तो ये आपको ध्यान में रखना है। That's all.